Hello friends, welcome to my channel study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam geography, TGT, PGT geography and all upcoming geography exam की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम geography में पढ़ेंगे आचारपरक क्रांति यानी कि Behavioural Revolution, जिससे हमारे पिछले एग्ज़ाम में कई सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और हमारे आगे आने वाले एग्ज़ाम के लिए भी यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, आचारपरक क्रांति यानी Behavioural Revolution, जिसमें सबसे पहला पॉइंट है 1960 के दशक में भूगोल में परिमाणात्मक क्रांति के विरोध में आचारपरक क्रांति का आगमन हुआ। इस क्रांति ने मानव वातावरण संबंध को समझने हेतु एक नवीन एवं व्यापक दृष्टिकोण प्रदान किया। ठीक है फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि 1960 के दशक में भूगोल में परिमाणात्मक क्रांति के विरोध में आचारपरक क्रांति का आगमन हुआ और इस क्रांति ने मानव वातावरण संबंध को समझने के लिए एक नवीन एवं व्यापक दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। नेक्स्ट पॉइंट है, इस क्रांति को व्यवहारात्मक क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। व्यवहारात्मक क्रांति में मानवीय बोध एवं व्यवहार, क्षेत्रीय एवं वातावरण संबंधी निर्णय पर जोर दिया जाता है। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने पढ़ा था कि जो मात्रात्मक क्रांति थी उसमें मानवीय बोध एवं व्यवहारों को स्थान नहीं दिया गया था, लेकिन यह जो आचारपरक क्रांति है जिसे हम व्यवहारात्मक क्रांति के नाम से भी जानते हैं, इसमें मानवीय बोध एवं व्यवहार, क्षेत्रीय एवं वातावरण संबंधी निर्णय पर जोर दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है आचारपरक क्रांति में तंत्र विश्लेषण, गेम थ्योरी, अवस्थितिकी विश्लेषण जैसे विशिष्ट विधि तंत्रों को अपनाया गया है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आचारपरक क्रांति में किन किन विधियों को अपनाया गया है। तो आपको याद रखना है कि आचारपरक क्रांति में तंत्र उपागम, गेम थ्योरी, अवस्थितिकी विश्लेषण जैसे विशिष्ट विधि तंत्रों को अपनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है आचारपरक क्रांति के विकास के प्राथमिक चरण में राइट, विलियम किर्क, हैंगरस्टैंड जैसे भूगोलवेत्ताओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ये भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि आचारपरक क्रांति के विकास के प्राथमिक चरण में किन किन भूगोलवेत्ताओं ने योगदान दिया था। तो अब आप याद रखेंगे कि आचारपरक क्रांति के विकास के प्राथमिक चरण में राइट, विलियम किर्क और हैंगरस्टैंड जैसे भूगोलवेत्ताओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। नेक्स्ट पॉइंट है, किर्क के अनुसार स्थान एवं समय के अनुसार किसी खास सूचना के प्रति होने वाली प्रतिक्रिया में अंतर पाया जाता है।
फ्रेंड्स, जो विलियम किर्क थे, जिन्होंने आचारपरक क्रांति के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया था, उनके अनुसार स्थान एवं समय के अनुसार किसी खास सूचना के प्रति होने वाली प्रतिक्रिया में अंतर पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, हैंगर स्टैंड ने नवो उत्पादों के विसरण डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन का सिद्धांत दिया। इस सिद्धांत में उन्होंने यह बताया कि नवो उत्पादों के विसरण पर मानव के आचरण, सूचना तंत्र आदि का प्रभाव पड़ता है। फ्रेंड्स, ये भी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और यह कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन यानी नवो उत्पादों के विसरण का सिद्धांत किसने दिया था। तो फ्रेंड्स, अब आपको याद रखना है कि नवो उत्पादों के विसरण यानी डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन का सिद्धांत हैंगर स्टैंड महोदय के द्वारा दिया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप इसे जरूर याद रखेंगे। और फ्रेंड्स, हैंगर स्टैंड ने अपने इस सिद्धांत में यह बताया कि जब कोई नवीन विचार या फिर कोई नवीन सूचना का विसरण होता है, यानी कि वह एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचती है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने के बीच जो भी लोग आते हैं उनके आचरण का उस सूचना तंत्र पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। यह भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इसे याद रखना है कि नवो उत्पादों के विसरण पर मानव के आचरण, सूचना तंत्र आदि का प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है Gilbert White, Wolpert, David Hough, Brookfield, Roslin, Down, Burton और किट्स आदि विद्वानों ने भी आचारपरक क्रांति के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हमने पढ़ा कि आचारपरक क्रांति के विकास के प्राथमिक चरण में राइट, विलियम किर्क और हैंगर स्टैंड जैसे भूगोलवेत्ताओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इसके साथ ही Gilbert White, Wolpert, David Hough, Brookfield, Roslin, Down, Burton और किट्स आदि विद्वानों ने भी आचारपरक क्रांति के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आपको इन सभी विद्वानों के नाम याद रखने हैं जिन्होंने आचारपरक क्रांति के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है, आचारवादी भूगोलवेत्ता मानव मन को काफ़ी महत्व देते हैं। आचारपरक भूगोल द्वारा मानव के लिए अनेक मॉडल प्रदान किया गया तथा इसने भौगोलिक तथ्यों की व्याख्या हेतु गणितीय विधि के स्थान पर एक नवीन विधि प्रदान किया। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि जो आचारवादी भूगोलवेत्ता थे वह मानव मन को काफ़ी महत्व देते थे, यानी वह मानव मन को बहुत ही इम्पोर्टेंट समझते थे और उनके विचारों को भी वह इम्पोर्टेंट समझते थे। आचारपरक भूगोल द्वारा मानव के लिए अनेक मॉडल प्रदान किए गए तथा इसने भौगोलिक तथ्यों की व्याख्या हेतु गणितीय विधि के स्थान पर एक नवीन विधि प्रदान की। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है, आचरण भूगोल में समूह, संगठन अथवा समाज की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया जाता है। आचरण भूगोलवेत्ता यह मानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति पर्यावरण पर प्रभाव डालता है, चाहे वह प्रभाव कितना ही छोटा क्यों ना हो। यह भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आचरण भूगोल में समूह, संगठन अथवा समाज की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया जाता है। लेकिन हमने प्रत्यक्षवाद और मात्रात्मक क्रांति में पढ़ा था कि उसमें व्यक्ति और व्यक्ति की भावनाओं को बिल्कुल भी महत्व नहीं दिया जाता था। लेकिन जो आचरण भूगोल है वह उसके ठीक विपरीत है। इसमें समूह, संगठन और समाज की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया जाता है। आचरण भूगोलवेत्ता यह मानता है कि प्रत्येक व्यक्ति पर्यावरण पर प्रभाव डालता है, चाहे वह प्रभाव कितना ही छोटा क्यों ना हो। और यह सत्य भी है फ्रेंड्स कि हर व्यक्ति का पर्यावरण पर प्रभाव पड़ता है, चाहे वह प्रभाव छोटा हो या फिर बड़ा हो। मानव के क्रियाकलाप छोटे या बड़े रूप में पर्यावरण को प्रभावित जरूर करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, आचरण भूगोलवेत्ता सामान्यतः मनोविज्ञानों, दार्शनिकों, मानव शास्त्रियों एवं नियोजकों द्वारा दिए गए पैराडाइमों एवं सिद्धांतों का उपयोग करते हैं। आचरण भूगोल के स्वयं के सिद्धांतों का अभाव इसके तीव्र विकास में एक प्रमुख बाधा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यह भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है, आचरण भूगोलवेत्ता मानव को एक विवेकशील अथवा आर्थिक मानव के रूप में स्वीकार नहीं करते हैं, जो सदैव अपने लाभ को अधिकतम करने का प्रयास करता है। फ्रेंड्स, यह भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। हमने पढ़ा था कि प्रत्यक्षवाद और मात्रात्मक क्रांति के भूगोलवेत्ता मानव को एक आर्थिक प्राणी मानते हैं और वे कहते हैं कि मानव जितने भी डिसीजन लेता है अपने लाभ के लिए लेता है और वह जो भी करता है अपने लाभ के लिए करता है। लेकिन जो आचरण भूगोलवेत्ता थे वह मानव को एक विवेकशील अथवा आर्थिक मानव के रूप में स्वीकार नहीं करते थे, जो सदैव अपने लाभ को अधिकतम करने का प्रयास करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, आचरण भूगोल की एक प्रमुख कमी यह है कि इसमें प्रयोगशाला में पशुओं पर किए गए प्रयोगों के निष्कर्ष को सीधे ही मानव आचरण पर लागू कर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि जितनी भी विचारधाराएं आई उनमें कुछ अच्छाइयाँ भी थी और कमियाँ भी थी। तो यहाँ पर जो आचरण भूगोल आया उसकी जो प्रमुख कमी थी वह यह थी कि जो प्रयोगशाला में पशुओं पर प्रयोग किए गए थे उन्होंने उन प्रयोगों को सीधे मानव आचरण पर लागू कर दिया। उन्होंने यह नहीं समझा कि पशु अलग है और मानव अलग है, हमें मानव और पशुओं को एक समान नहीं देखना चाहिए और ना ही पशुओं पर किए गए प्रयोगों के निष्कर्ष को सीधे मानव आचरण पर लागू करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यह था आचरण परक भूगोल, जिससे पिछले एग्जाम में कई क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.